हेलो गाइज वेलकम बैक टो मैं चैनल सो आज हम लोग सीखने जा रहे हैं यह ब्यूटिफुल सा आई शेडो आई मेकप जो आप ब्राइट को कर सकते हो सो लेट स्टार्ट यहां पे मैंने थोड़ा ब्लीव और पिंक को मिक्स करके एक परपल सा शेड लेके क्रीज लैंड प और अपलाई करते जारी हूँ थोड़ा ब्लीव मिक्स करके इसको डाक कर रहे हूँ जितना डार्क आपको चाहिए उतना अपलाई कर सकते हो आप उसको साथी साथ ब्लेंड भी करते जाना है आपको उसके बाद मैंने फिर से दोनों कलर को मिक्स किया थोड़ा लाइट परफल सा शेड मैंने अपलाई किया है क्रीस के उपर और इसको ब्लेंड करेंग अब 16 पर अच्छे से हमको ब्लेंड करना है कलर्स को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि हम लोगों ने अलग-अलग colors यूज़ किये हैं सब colors एक ही लगने चे ब्लेंडेट उसके बाद यहां पर मैं white color का concealer ले रही हूँ crease बनाने के लिए so crease के लिए मैंने एक guideline बना लिए है हम लोग round वाला crease बना रहे हैं में अच्छी से crease को बनाके इसकी बाद outer corner में मैंने same जो उपर color यूज़ किया था blue और pink यूज़ करके वह वाला color मैंने फिर से यहां पर apply किया है आउटर और inner corner में साथी साथ उससे blend भी करना है तो यहां पर देख सकते हूं मैं दोलो साइड में अच्छी से color deposit करके उसको blend किया है अभी मिड में अच्छी से ब्लेंड करना है ताकि वह बाकी color के साथ भी मर्ज हो जाए इसकी बाद वापस उसकी बाद वापस मैंने यहां पर वाइट कलर का concealer लिया है हमारे crease को तोड़ा define करने के लिए बस अपर साइड में थोड़ा हम लोगों को crease को define करना है एकदम पतला सा line में यहां पर बला रही हूँ कि अगर पर बाद यहां पर मैं glitter अप्लाइं कर रही हूँ मिड में थोड़ा नहीं पर दोड़ा सा golden color का glitter मैंने यहां पर यूज किया है अब हम करने जा रहें लाइनर सो यहां पर मैं विंग लाइनर देने जा रहे हैं मिड से मैंने स्टार्ट किया है और एंड में में विंग दे रही हूँ अच्छे सी इनर कॉर्णर से भी आपको लाइनर को डिफाइन करना है दोनों साइड का लाइनर एक्वल होना चाहिए आए मेकप में सु यहां पर हमारा आई एल्यानर अल्मोस्ट डन है उसकी बाद मैं आइलेश इसका अप्लिकेशन कर दिया है तो गाइज हमारा यह ब्यूटिफुल सा आई मेकप डन है अपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बटाना वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना थैंक्यू गाइज सी यू इन नेक्स्ट वीडियो